न मेहंदी, न डाई, न कलौंजी और ना ही आंवला। इतना आसान तरीका मैं आज आपको बताऊंगी बालों को कलर करने का, और वीडियो के अंत में आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मैं बबीता स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आपका छोटी si Rasoi में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और ये आसान सी रेमेडी बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए वन टीस्पून मैं ले रही हूँ जटामासी, मैं रॉ फॉर्म में लाई थी, आप चाहे तो इसका पाउडर भी ले सकते हैं। मैंने इसका पाउडर बना लिया है, बहुत ईजिली बन जाता है। और एक चम्मच हमें चाहिए कत्था, कत्था भी मैं कूट कर इसका पाउडर बना लूंगी, आप चाहे तो इसका पाउडर भी ले सकते हैं। जटामासी और कत्थे का पाउडर बहुत आसानी से ऑनलाइन मिल जाता है, आप चाहे तो ऑनलाइन खरीद सकते हैं या फिर आप अपने मार्केट से भी खरीद सकते हैं। अगर आप चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी, आप वहां से भी इसको खरीद सकते हैं। इसके लिए मुझे सिर्फ वन टीस्पून चाहिए, तो बहुत थोड़ा सा हिस्सा इसका मैंने कूट कर तैयार किया है। इसमें पाँच से छः चम्मच पाउडर बन जाएगा। अभी मैं इसमें बादाम का तेल ऐड कर रही हूँ, लगभग एक चम्मच, और इसमें मैं ऐड करूँगी जटामासी वन टीस्पून और वन टीस्पून ही मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कत्था पाउडर। जटामासी से आपके बालों की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी, जैसे बालों का झड़ना, सर में खुजली होना या बालों का सफ़ेद होना, बहुत सारी समस्याओं का समाधान है जटामासी। और कत्थे से आपके बालों पर जो कलर आएगा वो कलर नहीं निकलेगा। तेल मुझे इसमें थोड़ा कम लग रहा है, मैं थोड़ा तेल इसमें और ऐड करूंगी। जटामासी के विषय में मैंने बहुत सारी रिसर्च की, यहाँ तक कि बाबा रामदेव ने भी इसको बालों के लिए एक बहुत अच्छी औषधि बताया है। आप भी चाहें तो गूगल कर सकते हैं। तेल हमारा बनकर तैयार हो गया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि मैं आपके साथ रेमेडी नहीं, रेमेडी का रिव्यू शेयर करती हूं। यूट्यूब पर जो वीडियो टॉप पर आती हैं या बहुत कम टाइम में अच्छे व्यूज़ ले रही हैं तो उनको मैं अपने ऊपर अप्लाई करती हूं और फिर उसका रिजल्ट मैं आपको बताती हूं। अगर बात करें इस रेमेडी की तो इसको मिले हैं ग्यारह लाख व्यूज़ तीन साल में और ये ऑलमोस्ट दस मिनट की वीडियो है। और इसी चैनल पर इन्होंने दोबारा वीडियो शेयर की, इसको मिले हैं ट्वेंटी फाइव के व्यूज़ थ्री वीक में। इसमें इन्होंने कत्थे की जगह लेवेंडर एसेंशियल ऑयल का यूज़ किया है और ऑयल नारियल का यूज़ किया है बादाम के तेल की जगह, लेकिन इनका जो किंग इंग्रेडिएंट है वो है जटामासी। बाल आपने देख लिए हैं, अब मैं इसको अपने बालों पे अप्लाई करूंगी और इसका रिजल्ट भी आपके साथ शेयर करूंगी। होम रेमेडीज़ के आपने बहुत सारे चैनल देखे होंगे और सब अपनी अपनी रेमेडीज़ का बहुत दावा करते हैं अच्छा होने का, लेकिन मैं आपके साथ उन्हीं दावों की पोल खोलती हूँ। मैं आपको बताती हूँ कि वो सच में असरदार हैं या नहीं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
तेल मैंने बालों में लगा लिया है और दो घंटे के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी और फिर वैसे ही जैसे हम मेहंदी लगाते हैं, सिर्फ़ पानी से इसको वॉश करूँगी, शैम्पू नहीं करूँगी। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा अभी सफ़ेद नहीं हुए हैं तो आपको इसका रेगुलर यूज़ करना चाहिए। आप अपने जो रेगुलर आप तेल यूज़ करते हो, उसमें दो चम्मच जटामासी डालकर रख दो और उसको आप यूज़ कर सकते हो। इसमें कोई भी स्मेल नहीं है तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कुछ अलग लगा रहे हो। ये ठीक वैसे ही है जैसे फ्रूट्स और ग्रीन वेजिटेबल लेने से हमारे चेहरे पर ग्लो आता है तो वो अगर हम रेगुलर खाते हैं तभी ग्लो आता है, लेकिन अगर हमें एकदम से अपने चेहरे पर ग्लो चाहिए तो हमें फेशियल कराना पड़ेगा।
मैंने जटामासी और कत्था खरीदने के लिए तीन सौ रुपये खर्च किए क्योंकि इन्होंने अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियो जटामासी की शेयर की हुई थी तो मुझे पूरा विश्वास था कि अब जटामासी मेरे बालों को काला करेगी। लेकिन जब मैंने अपने बालों को वॉश किया तो मेरे बालों पर कोई कलर नहीं था।
आयुर्वेदिक के जानकार बताते हैं कि जटामासी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है तो आप इसको तेल में डालकर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बालों की कोई समस्या है तो आप इंदुलेखा तेल भी यूज़ कर सकते हैं। हाँ वो थोड़ा कॉस्टली होता है, लेकिन जटामासी भी सस्ता नहीं होता है। इंदुलेखा एक अच्छा तेल है, मैंने पर्सनली यूज़ किया है। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि अब मैं अपने सफ़ेद बालों को दिखा सकूँ, लेकिन फ़ोन पे इतना क्लियर नहीं दिख रहा है तो मैं चाहूँ तो आपको बता सकती हूँ कि बालों को काला किया है, लेकिन नहीं किया है, मैं आपको सच बताऊँगी। भाई, मैंने तीन सौ रुपये खर्च कर दिए हैं तो मैं इसके साथ और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करूँगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.